नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी दुनिया को ज्ञान देते हैं, देश को ज्ञान देते हैं, आत्मनिर्भर बनो, आत्मनिर्भर बनो, ये ज्ञान देते हैं। सबको आत्मनिर्भर बना दिया है, नौकरियाँ चली गई है लोगों की, सड़कों पर आ गए हैं लोग। लेकिन मोदी जी खुद क्या कर रहे हैं? मोदी जी खुद भीख मांग रहे हैं, दान मांग रहे हैं। मोदी जी ने ट्वीट किया, ट्वीट किया मोदी जी ने, और मोदी जी ने ट्वीट करके कहा बीजेपी को मजबूत बनाने के लिए आप लोग दान कीजिए। अब आप बताइए, कोई हट्टी खट्टा आदमी, कोई हट्टा खट्टा आदमी जो है वो आपके सामने आ जाए और कहे कि मैंने हजार रुपए दे दिए, तुम भी हजार रुपए दे दो। ये मोदी जी का पहले आप ट्वीट देख लीजिए। ये मोदी जी ने ट्वीट किया है कि मैंने जो है वो हजार रुपए दे दिए हैं भारतीय जनता पार्टी में, और आप लोग भी जो है वो इसके लिए आगे आइए। मोदी जी ने ट्वीट किया है और ये मोदी जी का जो है वो आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट है, भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी इसमें लिखा है, ईमेल आईडी है, फोन नंबर है, बाकी सब चीजें जो है इसमें लिखी हुई है। ग्यारह हजार रुपए पार्टी फंड में इन्होंने दे दिया है। एनडीटीवी ने क्या लिखा है? बीजेपी और भारत को मजबूत बनाने में मदद करे, पीएम मोदी ने पार्टी फंड में हजार रुपए दान किए। अब बताइए आप, कोई हट्टा खट्टा आदमी आपके सामने आकर के खड़ा हो जाए और कहे कि भैया दान दे दीजिए, तो आप क्या कहेंगे? वो दान दे दीजिए या भीख मांग लीजिए, वो बात तकरीबन तकरीबन एक जैसी है। क्या कहते हैं लोग? लोग कहते हैं कि शर्म नहीं आती तुझे, हट्टा खट्टा दिख रहा है, कुछ खा, खा कर कमा करके खा ले। लोग कहते हैं ना इस बात को। लेकिन नरेंद्र मोदी जी पूरी दुनिया को, पूरे देश को आत्मनिर्भर बना करके खुद जो है वो चंदा मांगने पर आ गए। कमाल की बात है। और मैं ये बात क्यों कह रहा हूं? मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बीजेपी ये दावा करती विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी। बीजेपी ये दावा करती है कि उसके जितने कार्यकर्ता है उससे उससे कम जो है वो जनसंख्या है आठ देशों की। बीजेपी ये दावा करती है। बीजेपी के पास में इस वक्त में प्रचंड बहुमत की दूसरी बार केंद्र में सरकार चल रही है। बीजेपी की दर्जन भर से ज्यादा राज्यों में सरकारें चल रही है, उसके बावजूद बीजेपी चंदा मांग रही है। इतनी हालत जो है कंगाल बीजेपी की हो चुकी है क्या नरेंद्र मोदी जी को चंदा मांगना पड़ रहा है? एक खबर आप देखिए, ये टीवी नाइन भारतवर्ष की खबर है और इस खबर में आप देखिए कि किस तरह से जो है ये खुद जेपी नड्डा साहब जो है वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ताओं की संख्या है वो 18 करोड़ पहुँच चुकी है, सिर्फ आठ देशों की जनसंख्या इससे ज्यादा है। वो नरेंद्र, ये जो है वो जेपी नड्डा साहब ये कह रहे हैं। आप ये बताइए कि 18 करोड़ आपके सदस्य हैं, एक एक रुपए भी अगर आप लेंगे तो 18 करोड़ रुपए सीधे हो गए। 500-500 रुपए लेंगे तो उससे कितने ज्यादा करोड़ रुपए हो जाएँगे, हजार हजार रुपए लेंगे तो कितने ज्यादा करोड़ रुपए हो जाएँगे। आप खुद जो है इसका कैलकुलेशन लगा लीजिए। और उसके बावजूद प्रधानमंत्री से बैठ करके जो है, प्रधानमंत्री पद पर बैठ करके बीजेपी जो है वो चंदा मंगवाने का काम कर रही है। ये कमाल की बात है। देखिए, सोच करके देखिए, प्रधानमंत्री के पद पर अगर आप बैठ जाएं, अगर आप खुद प्रधानमंत्री के पद पर बैठ जाएं और मैं कहूं कि भैया मेरे लिए चंदा मांग दो, आपको शर्म नहीं आएगी? मुझे भी शर्म आएगी कि मैं, मेरा कोई दोस्त भी है और मैं उससे कहूं कि आप प्रधानमंत्री के पद पर बैठे हो और मेरे लिए एक बार चंदा मांग दो, आपको शर्म आएगी ना कि मैं प्रधानमंत्री के पद पर बैठा हूं साहब, आप मुझसे यह काम मत करवाइए। लेकिन बीजेपी उनसे यह काम करवा रही है। और सोच करके देखिए, ये जो है आगे खबर में आप देख लीजिए, ये भास्कर की, ये एनडीटीवी की खबर है। आज 25 दिसंबर से इसकी शुरुआत हुई है अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती से, और 11 दिसंबर तक दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि तक जो है ये कार्यक्रम चलता रहेगा। कितने हजार करोड़ रुपए जो इकट्ठे कर लिए जाएंगे। हालांकि अभी तो राम मंदिर के जो चंदे का हिसाब किताब है उसी में गड़बड़ी के आरोप लग रहे हैं, उसी में चंदा चोरी के आरोप लग रहे हैं, उसी में कई भाजपा के नेता, मंत्री, विधायक, सांसद जो है वो नपे पड़े हुए हैं, उन्हें पर आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने चंदा चोरी कर लिया है। अब बीजेपी नए चंदे की तरफ चल पड़ी है। ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि जो लोग जो है वो दावा करते हैं कि हम आत्मनिर्भर बना रहे हैं देश को, वो क्या उदाहरण पेश कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी आप क्या उदाहरण पेश कर रहे हैं? आपके बीजेपी पार्टी के अंदर 18 करोड़ सदस्य हैं, तो 18 करोड़ सदस्य क्या वो खुद से देश को नहीं चला, आपकी पार्टी को नहीं चला सकते? और उसके बाद में फिर जो है वो इधर उधर से वो सबको मालूम है कि कौन कौन उद्योगपति कहां कहां से उसको मदद करता है, फिर भी आप लोग देश, अपनी पार्टी को नहीं चला पा रहे हैं। तो सोचिए फिर देश को क्या चलाएंगे। देश की हालत तो फिर क्या ही होगी जब 18 करोड़ इनकी पार्टी के लोग हैं, कितने राज्यों में सरकार है, देश में सरकार है, उद्योगपति चरणों में लेटे रहते हैं, उद्योगपतियों के लिए इधर उधर काम होने के भी बार बार जो है वो आरोप लगते हैं। फिर उसके बाद में भी बीजेपी कंगाली में है, घाटे में है, और बीजेपी जो है चंदा मांगने की हालत पर आ गई है। प्रधानमंत्री पद पर बैठे एक व्यक्ति का जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरी एक और बड़ी खबर इसी से जुड़ी हुई, हम इसी खबर को एक दूसरे सांचे में डाल करके आपको दिखाना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी की सरकार ने खुद से, ये खबर आप देख लीजिए, लाइव हिंदुस्तान की खबर है। नरेंद्र मोदी की सरकार ने 14 मार्च 2020 को कहा था कि भारत में कोविड 19 आपदा घोषित कर दिया है और जो भी मरने वाले होंगे उनके परिजनों को 4 लाख रुपए दिए जाएंगे, ये कहा था। लेकिन मोदी सरकार ने हाथ खड़े कर दिए, कह दिया कि हमारे पास में पैसा नहीं है, ये मोदी सरकार ने कह दिया। और उसके बाद में जब मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, विपक्षी पार्टियों ने मांग की कि आपको पैसा तो देना पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट में भी जाकर के इन्होंने नाक रगड़ दी, हमारे पास में पैसा नहीं है, हम पैसा नहीं दे सकते हैं। पेट्रोल डीजल के नाम पर तो कितना पैसा आपसे लूटा गया, महंगाई के नाम पर कितना पैसा आपसे लूटा गया, कितना सारा पैसा जो है वो मास्क लगाने के, ये लगाने के, वो लगाने का नाम पे जुर्माने में लूटा गया। लेकिन जब आपको पैसा उल्टा देने की बात आई तो फिर जो है वो सबके मुंह पर टेप लग गई। ये खबर आप देख लीजिए, केंद्र सरकार से जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कोरोना से मरने वाले के परिवार को चार लाख रुपए की मुआवजे की मांग सुप्रीम कोर्ट ने दस दिन का वक्त दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि हम आपको दस दिन का वक्त दे रहे हैं, पैसा तो आपको देना पड़ेगा। मोदी सरकार तब भी नहीं मानी। मोदी सरकार ने क्या कहा? मोदी सरकार ने आखिरकार कहा कि हम पचास हजार रुपए देंगे। ये देख लीजिए आप, कोरोना से मरने वालों के परिजनों को मिलेंगे पचास हजार रुपए, केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट में बताया। तो आप ये बताइए कि जब लोगों के लिए पैसा देने की बात हो, गरीबों के लिए पैसा देने की बात हो, जो बेचारे जिन्होंने अपने परिजनों को खो दिया है उनके लिए पैसा देने की बात हो, तब आपके पास में पैसा नहीं होता है। तब आप ऐसी कोई अपील नहीं करते कि हमारे पास में पैसा नहीं है, आप एक पैसा इकट्ठा कीजिए, हम पैसा देना चाहते हैं, तब आपकी मंशा नहीं दिखती है। लेकिन यहां पर आप बीजेपी के लिए प्रधानमंत्री के पद को इतना अपमानित कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री के पद से जो है ये बैठ करके वो अपील करवाई जा रही है। कमाल की बात है। अगर जेपी नड्डा इस बात को करते, जेपी नड्डा इस बात की अपील करते कि भाजपा को जो है वो हजार रुपए की चंदा दीजिए, तो कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए थी। जेपी नड्डा राष्ट्रीय अध्यक्ष है भाजपा के, कहने भर के लिए तो जरूर है, तो फिर जो है वो कोई आपत्ति नहीं होती। लेकिन यहां पर नरेंद्र मोदी वो पैसा मांग रहे हैं, वो चंदा मांग रहे हैं, और आप खुद चले जाइए किसी से पांच रुपए मांगने के लिए, पांच रुपए नहीं तो चलिए मान लीजिए सौ रुपए दो सौ रुपए मांग लीजिए, अपने यार दोस्त से मांग लीजिए, क्या कहेंगे? कमाता क्यों नहीं है, उड़ा दिया सिगरेट बीड़ी में। तो आज बीजेपी से नहीं पूछा जाएगा कि बीजेपी जब ये पैसा मांग रही है और बीजेपी ये भी कह रही है कि जो पैसा ज्यादा लेकर के आएंगे उनके अलग से जो है वो पहचान दी जाएगी। इस तरह से जो है पैसा, मार्केटिंग तो बहुत अच्छे से आती है। आप सोच करके देखिए, अभी एक, एक गाड़ी की तस्वीर आप देखिए, नरेंद्र मोदी की आज 25 दिसंबर की यह तस्वीर है। नरेंद्र मोदी जी 11 करोड़ रुपए की मर्सिडीज गाड़ी में पहुंचते हैं, 11 करोड़ रुपए की। दूसरी तरफ चौरासी सौ करोड़ रुपए, 8000 करोड़ से ज्यादा जो है वो नरेंद्र मोदी जी के लिए दो हवाई जहाज खरीदे जाते हैं। तो देश का पैसा सारा का सारा जो है वो लग रहा है। और श्याम मीरा ने इसी को लेकर के ट्वीट किया है, कितने ढोंगी हैं आप प्रधानमंत्री जी, पीएम केयर का पैसा कहां गया? पीएम केयर का तो कोई पता ही नहीं है, आरटीआई लगाते हैं तो जवाब नहीं मिलता कि आरटीआई के अंडर में इसको लेकर के नहीं आएंगे हम, इसकी जो है वो कोई भी अगर चाहेगा जवाब लेना चाहेगा तो उसको जवाब नहीं देंगे। अब पीएम केयर का पैसा कहां गया, आज तक जवाब क्यों नहीं दिया, हिसाब क्यों नहीं दिया? पिछले सात साल से भाजपा की रैलियों में करोड़ों रुपए हर रोज उड़ाए जा रहे हैं, यहां हजार रुपए का ढोंग किया जा रहा, पीएम केयर का पैसा भी प्रधानमंत्री केयर और मेकअप पर चला जाता है। तो सीधी सी बात है कि अगर भारतीय जनता पार्टी जो ये कहती है कि हम विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, तो क्या वो इतनी कंगाल हो चुकी है और क्या मोदी जी ने उसको भी इतना कंगाल बना दिया है कि उसको चंदे की जरूरत पड़ रही है?
उसको दान की जरूरत पड़ रही है, और दूसरे अगर कटु शब्दों में कहें तो उसको एक भीख की जरूरत पड़ रही है। और तीसरी, दूसरी तरफ जो है भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी जब कोरोना में पीड़ित लोगों को पैसे दिए जाने की बात होती है तब पैसा नहीं होता है। देश की जीडीपी जब नीचे जाती है तो उसमें पैसा डालने के लिए बात होती है तब पैसा नहीं जाता है। प्रवासी मजदूरों को डायरेक्ट पैसा देने की बात होती है तो, तो पैसा नहीं होता है। गरीबों को पैसा देने की बात होती है तो पैसा नहीं होता है। महिलाओं को पैसा देने की बात होती है तो पैसा नहीं होता है। लेकिन पार्टी के लिए पैसा जो है वो मांगा जाएगा, तब पैसा नहीं मांगा जाता है, लेकिन पार्टी के लिए पैसा जरूर मांगे। बहरहाल आपको क्या लगता है, क्या वाकई आपको लग रहा है कि इसमें कोई बुराई नहीं है कि नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री के पद पर बैठ करके एक पार्टी के लिए पैसा मांगे? आपको इसमें कोई बुराई नजर नहीं आती है? या आपको लगता है कि इससे ज्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता और इससे ज्यादा जो है वो खस्ता हालत कुछ नहीं हो सकती कि इतनी बड़ी पार्टी वो इतनी कंगाली में चली गई है कि उसको प्रधानमंत्री से जो है वो अपील करवानी पड़ रही है? आपकी राय क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों को सच्चाई का पता चले, लोगों को पता चले कि देश में एक्चुअली हो क्या रहा है और आपको क्या गुलाबी तस्वीर दिखाई जा रही है, लेकिन उसकी सच्चाई क्या है। इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएँ।